हेलो बच्चों welcome back to my YouTube channel Kids Learning. आप सभी बच्चों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। चलिए आज हम करेंगे डीओई द्वारा दी गई वर्कशीट। दिनांक है 25 नौ 2021, क्रमांक संख्या है 44, कक्षा नर्सरी की है। यहाँ पर ए बी सी जो भी आपका सेक्शन हो लिख लीजिएगा बच्चों। यहाँ विद्यार्थी अपना नाम लिखेंगे, यहाँ पर क्लास टीचर अपनी शिक्षक और शिक्षिका का नाम लिखेंगे। अगर आपको लिखना आता है बच्चों तो बहुत ही बढ़िया बात है, अगर नहीं आ रहा तो घर में किसी बड़े की सहायता ले लीजिए, वो आपकी जरूर मदद करेंगे। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं। भाग संख्या एक। बच्चों कहानी सुनना सभी को अच्छा लगता है ना? बच्चों सभी को अच्छा लगता है ना? आपको भी कहानी सुनना अच्छा लगता है ना? आइए आज हम आपको एक कहानी सुनाएं। कहानी का नाम है शेर और चूहा। कहानी का क्या नाम है बच्चों? शेर और चूहा। चलिए पढ़ते हैं कहानी में क्या क्या है। एक बार शेर, एक शेर जंगल में गहरी नींद में सो रहा था। तभी एक चूहा वहां आया और शेर के ऊपर खेलने लगा, जिससे शेर की नींद टूट गई। शेर ने चूहे को अपने पंजे में जकड़ लिया। चूहा बहुत डर गया। उसने शेर से कांपते हुए विनती की, शेर राजा आप मुझे छोड़ दो, आपका यह उपकार मैं समय आने पर जरूर चुका दूंगा। यह सुनकर शेर को चूहे पे दया आ गई और उसने उसे छोड़ दिया। एक दिन शेर जंगल में सो रहा था गहरी नींद में। तब तक एक चूहा आया वहां, उसके ऊपर शेर के ऊपर खेलने लगा, जिससे शेर की नींद टूट गई बच्चों, और शेर ने चूहे को अपने पंजे में जकड़ लिया और चूहा बहुत डर गया। उसने कांपते हुए शेर से क्या कहा, शेर राजा मुझे छोड़ दो, यह उपकार मैं समय आने पे जरूर चुका दूंगा। यह सुनकर शेर को क्या चूहे पे दया आ गई। उसने कहा, उसे छोड़ दिया। शेर ने चूहे को छोड़ दिया। चलिए बच्चों आगे देखते हैं कहानी में क्या हुआ।
कुछ समय बाद एक दिन शेर शिकारियों के जाल में फंस गया और अपनी सहायता के लिए ज़ोर ज़ोर से दहाड़े मारने लगा। चूहा वहाँ से गुजर रहा था। शेर की आवाज़ सुनकर चूहा उसके पास आया और उसने अपनी नुकीली दांतों से जाल को काट कर शेर को आज़ाद कर दिया। शेर ने कहा, शेर ने चूहे का बहुत धन्यवाद किया और फिर दोनों दोस्त बन गए। कुछ दिन बाद शिकारियों के जाल में शेर फंस गया था बच्चों और फिर ज़ोर ज़ोर से दहाड़े मारने लगा, जिससे क्या हुआ, चूहा वहाँ से गुजर रहा था, उसने देखा शेर फंसा हुआ है तो उसने अपने नुकीले दांतों से जाल को काट कर शेर को आज़ाद कर दिया। शेर चूहे, शेर ने चूहे को बहुत बहुत धन्यवाद दिया और फिर दोनों दोस्त बन गए। दोनों बहुत बढ़िया दोस्त बन गए। भाग दो। आशा करते हैं कि आपको कहानी पसंद आई होगी बच्चों। आइए अब इसके बारे में चर्चा करें। बच्चों, आपको कहानी पसंद आई ना? चलिए इस कहानी के बारे में कुछ चर्चाएँ करते हैं। देखिए, एक में क्या दिया है? शेर कहाँ सो रहा था? तो शेर, देखिए इस पिक्चर में एक बार आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए बच्चों, शेर, देखिए यहाँ पे शेर का पिक्चर है। शेर कहाँ सो रहा था? जंगल में। शेर जंगल में सो रहा था। और दूसरा देख लेते हैं, शेर की नींद क्यों टूट गई? क्योंकि उसके पेट ऊपर चूहा खेल रहा था, जिससे शेर की नींद टूट गई। फिर तीसरा देखिए, शेर किसमें फंस गया? शेर शिकारियों के जाल में फंस गया। और चूहे ने शेर को कैसे बचाया? बच्चों, चूहे ने अपने दांतों से देखिए कुतर दिया जाल को और शेर को बचाया। आप अपने दोस्त की मदद किस प्रकार करते हैं बच्चों? आप अपने फ्रेंड की मदद कैसे करते हैं? जब बच्चों अपने आपको अपने दोस्त की ज़रूरत, जब दोस्त को आपकी ज़रूरत होती है तो आप क्या करते हैं? जैसे वो कहता है, दोस्त मेरे पास पेंसिल नहीं है, प्लीज़ मुझे पेंसिल दे दो, तो आप देते होंगे, अपने दोस्त की मदद करते होंगे। होमवर्क माँगता होगा तो आप अपना होमवर्क भी देते होंगे।
माता पिता के लिए नोट है, बच्चों की कार्य करने में सहायता करें। अभिभावकों के लिए सुझाव है, ये कहानी अपने शब्दों में सुनाने के लिए बच्चों को प्रेरित कीजिए। आज का कोविड का मैसेज है, जब भी बाहर निकले बच्चों दो गज की दूरी बनाएं। कोरोना को हराना है तो दो गज की दूरी जरूर बनाना है। उम्मीद करती हूँ कि मेरी वर्कशीट आपको पसंद आई होगी बच्चों। अगर पसंद आई है तो जल्दी से लाइक कर दें और अपने दोस्तों को जल्दी जल्दी से शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे मेरी ऐसी ही वीडियो की। तब तक अपना ध्यान रखें बच्चों, सुरक्षित रहें। बाय बाय बच्चों।